Hello everyone, welcome back to my channel दोस्तों क्या आपने कोर्स 4, 5 और 6 पून कर लिया है यदि हाँ तो दोस्तों 4, 5 और 6 की लिस्ट भी जारी हो चुकी है उसमें आप चेक कर लिजे अपना नाम अगर आपके नाम के सामने 100% complete दिख रहा है तीनों कोर्स तो कोई बात नहीं है लेकिन अगर कहीं धूरा है तो आप अभी समय है और समय रहते कोर्स को पूर्ण कर सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आपको दिखाता हूँ कैसे लिस्ट में आप अपना नाम देखेंगे आए हम आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एक लिंक है उस लिंक को मैं अपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप उस लिंक का प्रियोग करके यह आप पोर्टल खोल सकते हैं और यहाँ अपना नाम देख सकते हैं मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ देखें यहाँ पर सबसे उपर लिखा है निस्ठार, डैसबोर्ड, उत्तर प्रदेश माडूल चार माडूल चार से ले करके 6 तक है यहाँ पर जो एरो आगए बढ़ने का लगा हुआ है उसको दबाएंगे तो देखें यहाँ पर अगर हमने इसको दबादिया नेक्सट पइज कर दीया तो पाँचवह आ गया फिर हम इसको दबादेंगे नेक्सट पेज कर देंगे तो छठवह आ जाएगा ठीक है इसी तरह से तीनों माडूल को आप चेक कर लेंगे अगर आप इसको बैक कर दीजे पीछे की तरफ इतर जो एरो है इसको लगा दीजे तो यह बैक हो जाएगा और पांच वा आ गया फिर एक बार बैक कर दीजे तो आपको यह चौथा आपको यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है यह माडूल वान आ गया यानि वन से ले करके पूरे आप समझ लिजे कि पूरे छे यहाँ तक जारी हो चुके हैं आप फिर से लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं माडूल वन से ले करके माडूल छे तक में आपका कौन-कौन से पूरा है कौन-कौन सा अधूरा ह सारा का सारा आप यहां पर अपना डाटा देख सकते हैं एक से लेके छे तक तो चलिए हम आपको माडूल 4 की तरफ ले चलते हैं और हम आपको माडूल 4 दिखाते हैं क्योंकि हमें एक दो तीन नहीं देखना है एक दो तीन आप भी देख चुके होंगे अगर आपको माडूल 4 तो चार पर आजाते हैं एक बार इसको बैक कर लेंगे its 4 पर आ आए यहां डिष्टिक नेम लिखा हुआ है इसको तिक करेंगे और अपने जीले को ढूड़ेंगे अब यहां आपका जहाँ पर जिला आजाएगा उसी जिले के सामने आप जाएंगे और टिक करेंगे ठीक है इसको आप आगे बढ़ाएंगे ओधर की तरब खिश्काते चलिए है यह मेरा जिला यहां पर दिखाए पड़ गया कॉसांबी इसको इदर खिश्का लेंगे और कौसामभी के सामने लिखा है 4.9 के यहाँ पर हम इसको tick कर देंगे only आ गया अब हम बाहर tick कर देंगे और यह आपका जिला select हो गया फिर दूसरे नमबर पर आपको यहाँ पर block दिख रहा है block आ जाया तो फिर हम block को select करते हैं block आ गया block को हम select कर लेते हैं यह हमारी block दिखने लगिए और हमारी block दूसरे नमबर पर हम कौसामभी दिख रही है इसके सामने 660 लिखा है इसको हम tick कर देंगे तो यह only हो जाएगा ठीक है only जब यह हो जाएगा तो अब यह only हो गया फिर बाहर हमने tick कर दिया कहीं भी और यह block हो गया फिर आप इसी तरह से जो है अपना यहाँ school नाम दिख रहा है school नाम को select कर ये और आप अपने school का नाम यहाँ पर ढूंड लेंगे और ढूंड करके आप उसको tick करेंगे ठीक है जैसा कि मैं देख रहा हूँ मेरा school दिख गया 552 लिखा है इसको हमने tick कर दिया और यह only हो जाएगा उसके बाद बाहर आप कहीं ही tick कर दिजी school select हो गया और यहाँ पर आपको आप दिखाई पड़ेगा आपका नाम जैसे कि मेरा मेरा दिख रहा है यहाँ पर हाँ सबका नाम यहाँ पर दिख रहा है काओन कितना percent किया है सबका data यहाँ पर दिख रहा है हमारे विद्या लेकि अब फिर back चलेंगे और यहाँ आएंगे और अगला module चिक करेंगे module no.5 टिक कर दिया यहाँ पर हमने arrow को अपना यहां पर उसी तरह से जिला फिर देखेंगे जैसे अभी देख रहे थे यहां पर अपना जिला खोजेंगे और जिला मिल जाएगा तो वही काम करेंगे जैसे कि अभी पहले किया था मेरा जिला को सम भी दिख गया 3.8 की लिखा हुआ है इसको टिकर देंगे उनली हो जाएगा फिर बाहर कहीं भी आप टिकर दीजे और इससे आप बाहर आ जाएंगे जो है स्कूल को टच करेंगे और यहांपर आप अपना स्कूल देख लेंगी जैसा कि मेरा स्कूल यहां पर दिखाई पड़ रहा था चार सुबात्तर लिखा है इसको हमने टिक कर दिया only हो गया अब बाहर हम कहीं भी टिक कर देंगे बाहर आ जाएंगे अब हमारा स्कूल खुल जाएगा और कितने लोगों ने कोर्स पून किया है जो है यहाँ पर सब का दिखाई पड़ जाएगा और यहाँ पर सब दिख भी कुछ लोगों का भी incomplete है और कुछ लोगों का पूरा का पूरा यहाँ पर हो चुका है तो अब ऐसे ही दोस्तों माडूल 6 को भी चेक कर लेते हैं यहीं आ जाएंगे एरो पर टे करेंगे next page में जाएंगे और 6 आ गया और 6 में को भी चेक कर लेते हैं इस तरह से करके आप ती पूरा कर सकते हैं और ध्यान दीजेगा दोस्तों यहां माडूल 1 से लेकर के 6 तक का पूरा डेटा है माडूल 1 से लेकर के 6 तक का पूरा डेटा दिया हुआ है आप यहां पर उसको चेक कर सकते हैं बाहर आ गये फिर ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे और यहां भी only कर लेंगे फिर आता है school name school name को select करेंगे only हो जाएगा बाहर आ जाएगे फिर यहां पर अपना data भी check कर लेंगे कि क्या पूरा complete है कि नहीं जैसे मेरे यहां दिख रहा तीन लोगों का पूरा complete है और कुछ लोगों का भी अधूरा है कुछ लोगों ने अभी course को शुरू भी नहीं किया है तो दोस्तों इस तरह से जो है आप देख सकते हैं और satisfied हो सकते हैं कि आपने transaction पूर्ण कर लिए है तो आपका लिस्ट में नाम है या लिस्ट में नाम नहीं है अगर नहीं है तो आप course इसका मतलब आपका course पूर्ण नहीं है आप समय रहते course को पूर्ण कर लिजे और इस जो है जो link है dashboard की वो मैं अपने वीडियो के description में दे दे रहा हूँ आप वहाँ पर जा करके अपना चेक कर सकते हैं तो आसा करता हूँ दोस्तों मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद दे तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कर लिजे विल आइकन प्रेस कर दीजा और इसे दूसरे मित्रों को share भी कीजे मिलते हैं आपसे next झाल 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 झाल